राम राम दोस्तों, क्या हाल चाल है। आज हम बात करेंगे IREDA में आई हुई आज की तेज़ी के बारे में और क्या ये एक मौका है या धोखा है, इस पे भी एक छोटी सी चर्चा करेंगे कि इसके टेक्निकल्स क्या कह रहे हैं और हमें कहाँ पे बाइंग की मौके देखने चाहिए। आज IREDA बहुत शानदार गैप अप के साथ ओपन हुआ था और इसकी जो ओपनिंग हुई थी वो 179 पे हुई थी, लेकिन ये क्या इसकी क्लोजिंग हुई है 170 पे। क्या हुआ होगा, कौन बाई किया है, कौन सेल किया है? ऑब्वियस है मार्केट इसके हाई से गिरा है, तो इसका मतलब है कोई ना कोई तो सेल किया ही है और किसी ना किसी ने बाई किया है। बायर्स का इंटरेस्ट उतना नहीं था जितना सेलर्स का था, इसलिए मार्केट गिरा है, अपने हाई से गिरा है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो सेलर सेल कर रहे थे उन्होंने जिस प्राइस पे बायर था उस प्राइस पे सेल किया है और बायर्स प्राइस नीचे करते गए, सेलर ने दाम बेचता गया। तो बेसिकली सेलर हावी थे किस पे, कंपेयर टू बायर्स पे। ठीक, मार्केट गैप अप हुआ था, शानदार गैप अप हुआ था, जिसकी वजह से ऑब्वियस है जब ये गैप अप देखने को मिला होगा तो लोगों का इंटरेस्ट बढ़ा होगा और लोगों ने बाइंग करना इसको शुरू किया होगा, और जब बाइंग करना शुरू किया तो इसका मतलब वहां पे सेलिंग भी तेज हुई थी। ऑब्वियस है वॉल्यूम भी अच्छा देखने को मिला है। सवाल क्या उठता है कि क्या ये बाई करने का सही जोन है? तो देखिए, इसके पहले जो एक पैटर्न बना था, इस पैटर्न को बोलते हैं डार्क क्लाउड कवर, और डार्क क्लाउड कवर एक हैवी रिवर्सल पैटर्न दिखाता है जिसका हाईएस्ट हाई, हाईएस्ट हाई जो कि 185 पे है, ये काम करता है रेजिस्टेंस का। जब तक 185 के ऊपर ये क्लोजिंग ना दे दे तब तक हम इसमें एंट्री नहीं बनाने की सोच सकते, क्योंकि अभी भी ये एक रेजिस्टेंस जोन के अंदर ट्रेड कर रहा है और यहाँ से अगर ये नीचे जाएगा तो इसका जो सपोर्ट निकल के आ रहा है वो सपोर्ट निकल के आ रहा है वन वन सिक्सटीन के पास, क्योंकि यहाँ पे इसने एक पैटर्न बनाया था जिसको बोलते हैं पर्सिंग पैटर्न। पर्सिंग पैटर्न का जो लोएस्ट लो होता है वो बिहेव करता है एज अ सपोर्ट। इसके पीछे की क्या साइकोलॉजी है अगर वो आपको जानना है तो आप मेरे चैनल में जाके प्लेलिस्ट फुल टाइम ट्रेडर में जाइए और वहाँ पे इसका डिटेल्ड लेक्चर आपको मिलेगा कि क्या साइकोलॉजी होती है डार्क क्लाउड कवर के पीछे और पर्सिंग पैटर्न के पीछे, जिसकी वजह से सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह ये दोनों बिहेव करते हैं। अब आज के मार्केट को जो देख के लग रहा है तो मेरा ऐसा पर्सनल व्यू है, ये मेरा ओपिनियन है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि अभी तक जितनी ये हमें स्मॉल कैंडल्स ट्रेड होती हुई दिखाई दी थी, ये रिटेलर्स की कैंडल्स थी, इसके अंदर कोई भी इन्वेस्टर इन्वॉल्व नहीं हुआ था, क्योंकि जब इन्वेस्टर इन्वॉल्व होते हैं तो उस केस में हमें वॉल्यूम के साथ में एक लार्ज कैंडल फॉर्म होती हुई दिखाई देती है, क्योंकि या तो वो बाई करेंगे या तो वो सेल करेंगे। वो एक चॉइस लेके आएंगे मार्केट में, ऐसा नहीं है कि वो बाई भी कर रहे हैं सेल भी कर रहे हैं। वो जनरली एक चॉइस लेके आते हैं मार्केट में कि उनको IREDA बाई करना है या IREDA सेल करना है। तो अगर IREDA बाई करना है तो बाइंग की लॉन्ग कैंडल दिखाई देती, IREDA सेल करना है तो सेलिंग की लॉन्ग कैंडल दिखाई देती। और यहाँ हमें स्मॉल कैंडल दिखाई दे रही है, मतलब रिटेलर्स आपस में लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं कि अब अब किसी को प्रॉफिट हो रहा है तो वो सेल करके प्रॉफिट बुक कर ले रहा है, कोई मौका देख के बाई कर रहा है, और यही केस कहानी इसमें हो रही थी। आज क्या हुआ, आज एक अच्छा गैप अप मिला जिसके वजह से लोगों ने अपनी पोजीशंस हो सकता है काट दी होगी, क्योंकि काफ़ी टाइम से IREDA एक रेजिस्टेंस जोन के नीचे ट्रेड कर रहा था, जिसकी वजह से लोगों को मौका नहीं लग रहा था। आप ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा कि इस बढ़े हुए रीजन के पीछे की वजह क्या थी, तो उसको समझते हैं। अगर फ्राइडे को जब मार्केट क्लोज हुआ था तो क्लोजिंग के बाद में IREDA का रिजल्ट आया था, और रिजल्ट में हमें क्या देखने को मिल रहा है, रिजल्ट में हमें देखने को मिल रहा है कि IREDA ने 33% अपना प्रॉफिट जंप किया है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, मतलब पिछले साल से इस साल उसका प्रॉफिट 33% ज़्यादा हुआ है। अगर पिछले साल 100 रुपये हुआ था तो इस साल 103 33 रुपीज हुआ है, लेकिन इस साल प्रॉफिट लगभग आया है कितना, 337 करोड़ का प्रॉफिट इसको आया है। ठीक है, IREDA quarter four results profit up 33% at 337 crore, income jumps 34%। इनकी जो इनकम है वो 34% जंप कर गई है। बहुत अच्छी खबर है ये तो। और इसी की वजह से सैटरडे मार्केट छुट्टी थी, संडे मार्केट बंद था, मंडे को आज ओपन हुआ और ओपन होते ही गैप अप दिया, और गैप अप के बाद में नए इन्वेस्टर्स एंट्री लेते हैं और पुराने इन्वेस्टर्स एग्जिट करने की कोशिश कर रहे हैं, एक अच्छे प्राइस पे एग्जिट कर रहे हैं क्योंकि इलेक्शन सामने खड़े हुए हैं। एक और न्यूज निकल के आ रही है, क्या गिफ्ट सिटी की न्यूज निकल के आ रही है। गिफ्ट सिटी में इन्होंने अपना एक ऑफिस ओपन किया है। वो ऑफिस किस लिए ओपन किया है? To boost green hydrogen and renewable energy manufacturing projects. ये बेसिकली इनका एक जो प्रोजेक्ट है green hydrogen and renewable energy, इसको थोड़ा सा बूस्ट करने के लिए और मैन्युफैक्चरिंग प्रोजेक्ट्स के लिए इन्होंने बेसिकली वहां पे अपना एक ऑफिस ओपन कर लिया है। ये दो न्यूज़ेस थी जिसका इम्पैक्ट आज के मार्केट में हमें देखने को मिलता है। सवाल ये उठता है कि अभी हमें क्या करना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, मेरी राय में जब तक ये 185 का रेजिस्टेंस क्रॉस करके इसके ऊपर क्लोजिंग ना दे दे और इसको सपोर्ट लेके ट्रेड करता है, तभी हमें इसमें एंट्री करनी चाहिए। और हमारी जो एंट्री प्राइस होगी वो 186, 187 के आसपास हो तो ज़्यादा अच्छा है, जिसकी वजह से हमें स्टॉप लॉस मिल जाएगा 185 का। लेकिन सपोज that अगर आप अभी एंट्री कर लेते हो, इस पॉइंट पे अगर आप एंट्री करते हो तो आपका जो एसएल जाएगा वो आप कहाँ रखोगे? आप इसके लो पे रखोगे 154 पे, या फिर यहाँ कहीं रखोगे 130 पे, या फिर यहाँ कहीं रखोगे 118 पे। हालांकि इसका सपोर्ट ना तो 154 पे है ना तो 130 पे है, इसका सपोर्ट है 118 पे। तो अगर ये शेयर गिरता है तो डेफिनेटली 118 तो देखेगा ही देखेगा, क्योंकि यही एक सपोर्ट जोन है और यही सबसे अच्छा बाइंग रीजन भी है। अगर हम थोड़ा सा वेट कर लें तो हो सकता है कि इलेक्शंस के रिजल्ट्स के पहले एक महीने के अंदर हमें ये 118 का लेवल दिखा दे और हमें एक अट्रैक्टिव बाइंग एरिया दिखाई दे, जिसमें हम इसको बाइंग करेंगे तो हो सकता है बढ़िया प्रॉफिट बने। लेकिन अगर अभी हम इसको बाई कर लेते हैं 170 के आसपास, तो जो अपर लेवल दिखाई दे रहे हैं वो 185 का दिखाई दे रहा है, जैसा कि आपके सामने है, और लोअर लेवल बहुत दूर दिखाई दे रहा है। तो रिवॉर्ड जो है वो सिर्फ 15 पॉइंट्स का है और रिस्क जो है वो बहुत बड़ा है 15 पॉइंट के कंपैरिजन में। तो क्या ये सही बाइंग जोन है? आप खुद सोचिए। अब सवाल उठता है कि क्या 185 को क्रॉस नहीं करेगा? तो मुश्किल है दोस्त। जो यहाँ रिवर्सल पैटर्न बैठा हुआ है और जिस हैवी वॉल्यूम के साथ में ये दोनों कैंडल आई हैं, इन दोनों कैंडल के पीछे की साइकोलॉजी को अगर मैं आपको समझाऊं तो शायद आपका मन इसको बाई करने का ना करे। खैर, उस टॉपिक पे अगर आपको वीडियो चाहिए कि इसके पीछे की क्या साइकोलॉजी है तो उसको आप कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं उस पर ज़रूर वीडियो बना दूंगा। एक बार मैं आपको वापस से समराइज़ कर देता हूँ। आज का जो मार्केट में गैप था वो सिर्फ इनके दो न्यूज़ की वजह से था। पहला क्वार्टर फोर का रिजल्ट, दूसरा इन्होंने जो ऑफिस खोला है उसकी वजह से, गुजरात की ग्रीन हाउस के ऑफिस की वजह से, ठीक। नंबर दो, आज वॉल्यूम बहुत ज़्यादा आया है, सेलिंग हुई है मार्केट में आज, क्योंकि जब गैप अप हुआ है तो ऑब्वियस है कि हाइप था, डिमांड ज़्यादा थी, इस वजह से गैप अप हुआ है। और गैप अप के बाद सिर्फ और सिर्फ सेलर हावी थे, मार्केट में सिर्फ और सिर्फ माल बेचा गया है, बायर्स धीरे धीरे घटते गए हैं, जिसकी वजह से प्राइस नीचे आ गया है। तो ये दूसरा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको आपको हाईलाइट रखना चाहिए। नंबर तीन बात, इसका जो रेजिस्टेंस है वो अभी भी 185 पे जिंदा है, जिसको ब्रेक नहीं किया है। नंबर चार, और इसका सपोर्ट निकल के आता है 118 से 116 के आसपास। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जिनको ध्यान में रख के प्लीज़ ट्रेड कीजिएगा ताकि आपका पैसा एक अच्छा प्रॉफिट दे सके। और आरएसआई की भी बात कर लें तो आरएसआई भी थोड़ा सा वीक दिखाई दे रहा है, क्योंकि आप देखेंगे तो जिस लेवल पे ये घूम रहा है उसके हिसाब से आरएसआई इसका लगभग 59 अप्रॉक्स 65 के आसपास होना चाहिए था, जो कि अभी थोड़ा सा 61 के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। और मेरे को ऐसा पर्सनली लगता है कि स्ट्रेंथ उतनी नहीं दिखाई दे रही है जितनी होनी चाहिए। तो जब तक ये 185 को क्रॉस नहीं करता, इससे थोड़ा सा दूर रहने की कोशिश कीजिए। अगर आपके पास इस समय IREDA है और आप प्रॉफिट में चल रहे हैं तो डेफिनेटली आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं और ये एक अच्छा प्राइस मिल रहा है आज के दिन। अगर ये नीचे आता है तो वन वन सिक्सटीन का, आ, वन हंड्रेड सिक्सटीन का लेवल्स हमको देखने को मिल सकता है। I hope आपको ये पॉइंट समझ में आ गए होंगे। अगर आपका कोई भी इससे रिलेटेड कंसर्न है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कि आपकी क्या राय है IREDA को लेके और आप क्या टारगेट सोच के बैठे हैं और जो टारगेट आपने सोच रखा है क्या उसके पीछे कोई वजह है कि नहीं है। बस ये एक हाइपोथेटिकल है कि मोदी आएंगे तो IREDA को खरीद डालेंगे, ऐसा कुछ नहीं है दोस्त। IREDA मोदी नहीं खरीदेंगे, IREDA इन्वेस्टर्स खरीदेंगे तो शेयर भागेगा। अब सवाल उठता है न्यूज़ का इम्पैक्ट, तो न्यूज़ का इम्पैक्ट बहुत शॉर्ट टर्म इम्पैक्ट होता है। अगर आज न्यूज़ के आने की वजह से मार्केट IREDA 5% का गैप अप दे भी दिया तो आप उसमें पैसा नहीं बना पाओगे। अगर आपके पास पहले से है तभी आपका थोड़ा सा प्रॉफिट दिखेगा, नहीं तो उस दिन आप खरीद के पैसा बना लो, ये पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि वो ऑलरेडी गैप अप होगा। आज ही ले लो, 179 पे जब गैप अप देखने को मिला था तो लोगों की क्या उम्मीद होगी, 185 जाएगा, 190 जाएगा, 200 जाएगा, लोगों ने बाई किया होगा ज़्यादातर। और जो पुराना इन्वेस्टर बैठा होगा जिसको मौका देखना है सेल करने का, निकलने का, उसको आज एक अच्छा मौका मिल गया होगा जो वो निकल गया होगा। अगर सच में इन्वेस्टर निकल गया है तो कल हमें इसमें गैप डाउन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिससे हमें पकड़ने की कोशिश करनी चाहिए कि न्यूज़ के साथ-साथ क्या लेवल्स हैं जिसको क्रॉस करना मुश्किल है। तो टेक्निकल्स और फंडामेंटल्स दोनों पे काम कीजिए जिससे आपका एक रैशनल एनालिसिस हो सके और आपका जो पैसा है वो सही जगह इन्वेस्ट हो सके। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप अपनी राय ज़रूर कमेंट कीजिएगा। इसी के साथ सेवा समाप्त करते हैं। जय श्री राम।